Hello everyone, welcome again. आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे CUET PG Physics 2023 question paper को। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको इस तरीके से दो स्टेटमेंट दी हुई थी, आपसे पूछा गया था ऑप्शन में इस तरीके से कि दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है या इनमें से ए स्टेटमेंट करेक्ट है, आर करेक्ट है या दोनों ही रॉन्ग है, इस तरीके के ऑप्शन दिए हुए थे। स्टेटमेंट देखिए कि क्या, क्या दी हुई है। A given vector F is irrotational if del cross F is equal to zero. बिल्कुल करेक्ट है। इरोटेशनल जो वेक्टर होते हैं, इरोटेशनल तभी बोलते हैं जब उनका कर्ल जो हो क्या हो, जीरो हो। अगर कर्ल जीरो होता है तो ऐसे फिर वेक्टर को क्या बोलते हैं, कंजर्वेटिव वेक्टर बोलते हैं। दोनों ही स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है, तो वो आपको वो ऑप्शन यहाँ पे चूज़ करना था जिसमें दिया हुआ था कि दोनों यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी इसी तरीके का था कि दो स्टेटमेंट दे रखी है और आपसे पूछा गया था कि कौन सा कॉम्बिनेशन सही है, दोनों ट्रू हैं या एक ट्रू है एक फॉल्स है, इस तरीके से। तो देखिए कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है उसको हम आर रेस्ट पर आइटा थीटा से लिख सकते हैं और ये जो थीटा होता है इसको बोलते हैं आर्ग्यूमेंट। तो आपको बोला गया था आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड वन और जेड इसके इक्वल है। तो देखिए मान लो ये जेड वन को आप ऐसे बता रहे हैं और जेड टू को बता रहे हैं R raised power iota theta two से, ओके। तो इस तरीके से देखिए कि आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड वन अगर लिखें तो वो क्या आ गया, थीटा वन, और आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड टू लिखें वो क्या आ गया, थीटा टू आ गया, ठीक है। दोनों को डिवाइड करें तो Z one over Z two जो आ जाता है वो क्या आ जाएगा, e raised to power iota theta one minus theta two आपके पास आ जाएगा। तो देखिए इसको आप क्या लिख सकते हैं, argument of Z one over Z two क्या आ गया, theta one minus theta two, और ये क्या है, this is the argument of Z one and this is the argument of Z two. तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो आपकी करेक्ट है। नेक्स्ट को चेक करते हैं, Z one minus Z two mod square, इसको क्या लिख सकते हैं, Z one minus Z two into Z one complex conjugate इसका और जेड टू का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, इनको मल्टीप्लाई करें तो क्या आ जाएगा, Z one Z one bar plus Z two Z two bar complex conjugate, यहाँ आ जाएगा माइ आपका जो है दिस टर्म इज माइनस, इसको इसके साथ लिख सकते हैं ना, minus Z one Z two bar, और ये आ जाएगा आपका माइनस जेड टू और जेड वन बार। शायद मैंने स्टेटमेंट में कोई मिस्टेक की, यहाँ पे प्लस था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, जब मैंने सोल्व किया था तो यहाँ प्लस था। एक बार आप चेक कर लेना, चेक करने का तरीका यही है। तो इसको करेंगे तो यहाँ दोनों टर्म क्या हो जाएंगी प्लस, ये भी टर्म क्या हो जाएगी प्लस हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से। तो इस टर्म को हम क्या लिख सकते हैं, जैसे जेड वन मोड स्क्वायर, ये जेड टू हो गया, ये जेड टू मोड स्क्वायर हो गया। इस टर्म को मैं क्या लिख सकती हूँ, ये क्या है, ये इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है, ठीक है। अगर आप Z one Z two bar का बार करते हैं तो वो क्या आ जाएगा, Z one bar Z two के इक्वल आ जाएगा। और आपको पता, मान लो कोई एक नंबर है एक्स प्लस आइटा वाई और इस नंबर का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट करते तो एक्स माइनस आइटा वाई आ जाएगा, और जेड प्लस जेड बार यानी उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट को ऐड करें तो टू टाइम ऑफ एक्स यानी two time of real number आ जाता है। तो आप इसको लिख सकते हैं this is the two time of real part of Z one Z two bar, ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे प्लस आना चाहिए। अब आप ये चेक कर लेना कि यहाँ पे प्लस अगर था तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, माइनस था तो फिर ये स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। तो फिर फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाएगी, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगी। नेक्स्ट जो था आपसे एक्सपेंशन की टर्म में पूछी हुई थी sine Z cos Z tangent inverse, और ये आपको ये जर्नल से जो एक्सपेंशन है वो याद होनी चाहिए। साइन एक्स का इस तरीके से, कोस का, एल एन का और टेंजेंट इनवर्स का। जो ऑप्शन उन्होंने दे रखे थे वहाँ पे एन की जगह पे रिप्लेस किया हुआ था एन माइनस वन। तो यहाँ से आप सीरीज से यहाँ चेक कर सकते हैं, जैसे कि ये है साइन का, तो साइन का ऑप्शन थर्ड के साथ मैच कर रहा है। हाँ, कोस के ऑप्शन में यहाँ मिस्टेक थी, यहाँ पे टू आना चाहिए था, तो कोस का ऑप्शन इसके साथ मैच कर रहा है। टेंजेंट इनवर्स का जो ऑप्शन है वो फोर्थ के साथ मैच कर रहा था और लो L N one plus Z का सेकंड के साथ मैच कर रहा था। इस तरीके का ऑप्शन आपको वहाँ से चूज़ करना था जहाँ पे ए के साथ थर्ड आ रहा हो, बी के साथ फर्स्ट आ रहा हो, सी के साथ फोर्थ आ रहा हो, डी के साथ सेकंड आ रहा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इजी था, मैट्रिक्स से लिया गया था। क्वेश्चन क्या था, ए और बी मैट्रिक्स आपको दी है, two A two minus three B आपको निकालना था। देखिए टू ए मैट्रिक्स क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई कर दो, four six two zero minus two और टेन हो जाएगी। थ्री बी मैट्रिक्स क्या हो जाएगी, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, three six minus three zero minus three और नाइन हो जाएगी। दोनों इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, two A minus three B matrix क्या हो जाएगी, four minus three six minus six two minus minus three plus हो जाएगा, zero minus zero minus two plus three ten minus nine. तो ये मैट्रिक्स आपकी क्या आ जाएगी, वन। दिस मैट्रिक्स इज, शायद मैंने कोई मिस्टेक की है क्या, ठीक लिखा है, minus two ten three three six minus three zero minus three और नाइन ठीक लिखा है। फोर माइनस थ्री वन हो जाएगा और सिक्स माइनस सिक्स आएगा ना यहाँ पे, तो मैं सोचूँ क्या मिस्टेक की, सिक्स माइनस सिक्स जीरो हो जाएगा, ये टर्म आ जाएगी five, this term is zero one और वन। इस तरीके से ये ऑप्शन आपने देखना था कि जिसमें ये ऑप्शन है वो मैट्रिक्स आपकी करेक्ट हो जाएगी। अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था, the line integral per unit area along the boundary of small area around a point in the vector field is called, ये पूछा हुआ line integral per unit area. तो आपने यहाँ पे स्टोक्स थ्योरम पढ़ी होगी, स्टोक्स थ्योरम को आप कैसे लिखते हैं, स्टोक्स थ्योरम में जो आपका कर्ल ऑफ एनी वेक्टर जो होता है डी एस, वो क्या आता है, close line interval of line integral of that vector होता है। और यहाँ से अगर आप लिखे line integral per unit area अगर आप करें, इसको इधर लेके आए तो कर्ल ऑफ ए जो आ जाएगा वो किसके इक्वल आ जाएगा, line integral A dot D L over D S, या फिर कहें दिस इज द एरिया। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट होना था। जो डेफिनेशन दी है line integral per unit area वो किसको बताता है, कर्ल ऑफ ए, ए को बता रहा है। अगेन फिर से मैट्रिक्स का क्वेश्चन था और बहुत ही इजी क्वेश्चन था, तीनों को ऐड करना था। तो देखिए ऐड कर दीजिए, one plus three minus one यहाँ ऐड हो जाएगा zero plus seven plus one यहाँ ऐड हो जाएगा two plus four plus zero, next is minus one plus eight plus zero. तो आंसर जो आपका आना था वो क्या आ जाएगा, यहाँ से थ्री, यहाँ से एट, यहाँ से सिक्स और यहाँ से सेवन। ये मैट्रिक्स का आंसर आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था आपको डाइवर्जेंस ऑफ आर निकालना था। देखिए जो डेल ऑपरेटर होता है वो किसके इक्वल होता है, curly over curly x i cap, curly over curly y j cap plus curly over curly z k cap. R दिया हुआ है तो डाइवर्जेंस ऑफ आर जो आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, curly over curly x i cap plus curly over curly y j cap plus curly over curly z k cap और dot with x i plus y j plus z k, और इसको सोल्व करते हैं then this will be three. तो आंसर क्या आना था आपका थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो आर अगर पोजीशन वेक्टर है तो आर डॉट डी एस किसके इक्वल होगा। आपने डाइवर्जेंस थ्योरम पढ़ी है, डाइवर्जेंस थ्योरम के according this open integral is equal to close integral over divergence of R और डी वी के इक्वल होता है। तो डाइवर्जेंस ऑफ आर अभी अभी ऊपर आपने निकाला है, इस क्वेश्चन में दोबारा निकालने की जरूरत नहीं है। किसके इक्वल आता है, थ्री के इक्वल आता है। थ्री डी वी को इंटीग्रेट करेंगे, कंप्लीट वॉल्यूम भी दे रखा है तो ये आंसर क्या आना था, थ्री वी आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ था एक इन्फानाइट लॉन्ग वायर है जिसकी जो लाइन चार्ज डेंसिटी है one point zero micro coulomb per centimetre दी हुई थी और अर्थ से वो फोर मीटर ऊपर है। तो आपसे पूछा गया था कि अर्थ पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा। तो सबसे पहले तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होता है, lambda over two pi epsilon naught R जिस पॉइंट पे उसको पूछा गया है। और यहाँ पे जो लैम्डा दिया हुआ है वो पर सेंटीमीटर में दिया है तो उसको क्या कन्वर्ट कर लीजिए, मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए। तो इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, हंड्रेड माइक्रोकूलम पर मीटर। ये आपकी चार्ज डेंसिटी हो, हो जाएगी। आप यहाँ पे पुट कर दीजिए value hundred into ten is power minus six divided by two into pi की value three point one four into epsilon naught की value eight point eight five ten is power minus twelve और आर फोर मीटर दे रखा था। इसको जब सोल्व करते हैं then this quantity will be four point five, four point five into ten is power five newton per second. ये आंसर आपका यहाँ पे आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से दिया हुआ था कि चार स्टेटमेंट आपको दी है, इनका ऑर्डर आपको करेक्ट करना था। इसको दो तीन बार अगर पढ़ते तो आपको पता चल जाता कि क्या ऑर्डर है इसका। तो इसका ऑर्डर जो था इस तरीके से था कि rectangular given, given a point P in the rectangular coordinate. पहले नंबर पे ये था कि रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट का मतलब वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट से ही होता है, x Y Z. इन रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट से हम we can associate a unique set of coordinate. इसको आप एक यूनिक सेट ऑफ कोऑर्डिनेट के साथ एसोसिएट कर सकते हैं जिसको क्या कहते हैं, कर्वीलिनियर कोऑर्डिनेट। तो ये तीसरे नंबर पे आना था। Then the set of equation connecting both are known as a transformation of coordinate. तो ये फोर्थ नंबर पे आना था। इस तरीके का ऑर्डर यहाँ पे रहना था। C is the first, B second रहेगा, डी थर्ड रहेगा और ए आपका फोर्थ ऑप्शन पे रहेगा। नेक्स्ट देखिए, एक जनरल सेंटर फोर्स इस तरीके से बताया गया है। तो जो फोर्स होते हैं वो सी ओवर आर एन इस तरीके का दिया हुआ है। अट्रैक्टिव कब होंगे, जब यहाँ पे नेगेटिव साइन हो तो सी लेस देन जीरो होगा तो फोर्स कैसा होगा, अट्रैक्टिव। और रिपल्सिव कब होगा, जब पॉजिटिव साइन यानी ग्रेटर देन जीरो होगा तो फोर्स कैसा होगा, रिपल्सिव। आपको बताना था कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो अट्रैक्टिव के लिए सी क्या होना चाहिए, लेस देन जीरो, तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। और रिपल्सिव के लिए क्या होना चाहिए, सी ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, ये भी स्टेटमेंट आपकी क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से दिया हुआ था कि एक स्टार के अराउंड तीन प्लेनेट रिवॉल्व कर रहे हैं, जिनमें पहले सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं। पहले का जो डिस्टेंस है वो ए है, सेकंड का नाइन ए और थर्ड का सिक्सटीन ए है। पहले का टाइम पीरियड अगर टी है, आपको बताना है कि कित इनिशियली वो एक लाइन में है, कितने टाइम के बाद वो फिर से एक लाइन में आएंगे। तो आपने केपलर्स लॉ पढ़ा है कि जो टाइम पीरियड का स्क्वायर होता है वो रेडियस के क्यूब के इक्वल होता है, तो यही आपने यहाँ पे यूज़ करना है। तो T one is to T two is to T three का रेशियो क्या आ जाएगा, जो उनकी रेडियस का जो रेडियस की वैल्यू है यानी कि ए की power three by two is to second की रेडियस है नाइन ए की power three by two is to और नेक्स्ट है सिक्सटीन ए की पावर थ्री बाई टू। तो ये रेशियो क्या आ जाएगा, ए थ्रो आठ कैंसिल हो जाएगा, वन इज टू, इसको आप लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर की क्यूब, तो थ्री का क्यूब आ गया इज टू, इसको लिख सकते हैं फोर स्क्वायर का क्यूब, तो फोर का क्यूब आ गया। तो this term will be one is to Twenty seven is to sixty four. और आपको दिया गया है कि जो टी वन है वो क्या है, टी के इक्वल है, तो टी टू किसके इक्वल आ गया, ट्वेंटी सेवन टी, और टी थ्री किसके इक्वल आ गया, सिक्सटी फोर टी। इन इन सब का एलसीएम ले लीजिए तो आ, इनका जो एलसीएम आता है वो सत्रह सौ अट्ठाईस टी के इक्वल आता है। तो इतने टाइम पीरियड के बाद वो क्या करेंगे, फिर से एक लाइन में आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से रेक्टेंगुलर स्लैब आपको दी हुई थी और आपसे पूछा गया था कि किसी भी कॉर्नर से, जैसे मैंने बी पे लिखा है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, तो आपको सेंटर से पता होना चाहिए कि किसी भी स्लैब का अगर ये लेंथ जो है एल है, ये जो उसकी ब्रेड्थ है वो बी है, तो सेंटर से मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है वो क्या होता है, तो this value will be I from centre is equal to क्या होता है, one over twelve M into L square plus B square, इसके इक्वल आपका आ, होता है फ्रॉम सेंटर। और फिर आपने लगाना था यहाँ पे पैरेलल एक्सिस थ्योरम। तो देखिए इस एक्सिस के अबाउट आपको पता है, इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, तो ये सेपरेशन अगर डी है तो यहाँ से डी की वैल्यू निकाल लीजिए, ये क्या आ जाएगा बी बाई टू यहाँ से, और यहाँ से वैल्यू क्या आ जाएगी एल बाई टू, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी under root B square by four plus L square by four आ जाएगी। तो यहाँ से moment of inertia along B क्या आ जाएगा, आई सी सेंटर से प्लस एम डी स्क्वायर, इसके इक्वल आ जाएगा। तो ये आ जाएगा one over twelve M L square plus B square plus M into D square क्या आ जाएगा हमारे पास, B square by four plus L square by four. ठीक है, इसको ऐड कर दीजिए, दिस टर्म ट्वेल्व था ना यहाँ पे, आफ्टर एडिशन ये टर्म आपकी क्या आ जाएगी one over three M into L square plus B square. This is the right answer. Next question भी मैचिंग का ही था, आपको पता होना चाहिए ग्रीन थ्योरम जो होती है वो रिलेटेड टू होती है vector. Kepler's law are related to the planets, motion of planets. Theorem parallel और परपेंडिकुलर एक्सिस अभी भी हमने पढ़ा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया से रिलेटेड होती है, और न्यूटन लॉ किससे रिलेटेड होता है, इनर्शिया से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट में पूछा गया था ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में कौन सा कंसेप्ट इनमें से सही है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है वो होता है G M one M two over R square. तो एक तो पहली बात ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है आपका सेंट्रल फोर्स होता है हमेशा ही, जैसे आपने जो देखा है किसी भी चीज़ को अगर आप ऊपर उछालते हैं तो वो सेंटर की तरफ ही आती है, नीचे आती है अर्थ की तरफ। तो पहली बात तो वो सेंट्रल फोर्स है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरी बात अट्रैक्टिव है, हमेशा ही नीचे आती है, तो ये फोर्स कैसा है, अट्रैक्टिव फोर्स है, एक मास दूसरे मास को क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है। Non central repulsive force correct, ये तो रॉन्ग हो गए। नेक्स्ट है directly proportional to the distance of between M, नहीं इनवर्सली वेरी करता है।
और डिस्टेंस के स्क्वायर के साथ वेरी करता है। तो ये तीनों, बाकी तीनों स्टेटमेंट क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है। ए और सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में इस तरीके से दिया होता है कि बुलेट है, इतने मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रही है, मास टेन ग्राम है, वुडन ब्लॉक जो कि रेस्ट में रखा हुआ है उसको पेनिट्रेट करती है, आफ्टर पेनिट्रेशन उसकी स्पीड ये हो जाती है, स्पीड ऑफ ब्लॉक आपको बतानी थी। तो यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा दीजिए, M one U one plus M two U two क्या आ जाएगा, M one V one plus M two V two के इक्वल आ जाएगा। मास ऑफ बुलेट कितना हो गया, टेन ग्राम दिया हुआ है, तो टेन ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लीजिए, ten S power minus two into five hundred metre per second plus ये रेस्ट में है तो जीरो इक्वल टू क्या आ जाएगा, after mass ten S power minus two velocity होगी उसकी two hundred metre per second, mass दे रखा है वन, वी टू पूछा गया है तो वी टू क्या आ जाएगा, V two is equal to five minus two which is three metre per second. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में स्प्रिंग को कांस्टेंट पूछा गया, स्प्रिंग का अगर उसको स्ट्रेच किया गया है टेन सेंटीमीटर से और पोटेंशियल एनर्जी इतनी है, तो पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो हाफ के एक्स स्क्वायर होती है और के पूछा गया है, एक्स दे रखा है, सिंपल सा ये भी दे रखा है, तो कितना आ गया सिर्फ is equal to one over two K X क्या आ जाएगा हमारा, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए पॉइंट वन स्क्वायर, तो यहाँ से के की वैल्यू क्या आ जाएगी, five six zero zero into two into point one into नहीं डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर। तो के की जो वैल्यू यहाँ से निकल के आती है आफ्टर कैलकुलेशन, ये ten S power minus one ऊपर जाके टेन एस पावर टू हो जाएगा, five point six ten raise to power three into two into ten raise to power two, तो this value is one point one two ten raise to power six newton और न्यूटन पर मीटर। ठीक है, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the work done in gravitation field between two point does not depend upon the path पे अगर डिपेंड ना करे तो ऐसे फील्ड को कंजर्वेटिव फील्ड ही कहते हैं, ये मैंने पहले ना बताया हो। और ऐसे फील्ड का जो कर्ल होता है वो भी क्या होता है, ज़ीरो होता है, तो कर्ल जीरो होता है, रोटेशनल फील्ड होती है, कंजर्वेटिव फील्ड होती है, पाथ पे डिपेंड नहीं करती है। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पे करेक्ट था। यहाँ पे कहा गया टू बॉडी हैं, डिफरेंट मास है, काइनेटिक एनर्जी सेम है, तो मान लो कि आपके पास एक बॉडी एम वन है, दूसरी बॉडी का मास एम टू है, M one M M two से ग्रेटर है, ये मान लिया हमने। देखिए हाफ दिया है, half M one V one square equal to क्या है, half M two V two square, kinetic energy equal है, यानी M one V one into V one equal to M two V two into V two आ गया। ये टर्म को मोमेंटम कह दें, P one V one equal to क्या आ गया, पी टू वी टू। अब ये कहा गया कि मास जो है पहली बॉडी का ज़्यादा है, तो इस इक्वेशन से देखिए अगर ये टर्म ज़्यादा है मास ज़्यादा तो ऑब्वियसली ये टर्म कम रही होगी तभी दोनों इक्वल हैं। तो यहाँ से कंक्लूजन क्या निकल सकता है कि V one is less than V two. अगर V one less than V two है तो P one over P two term equal to क्या आ रही है, V two over V one. तो यहाँ से आप क्या कह सकते हैं, V two over V one is greater than one, क्योंकि V one is less than, तो इसका मतलब P one over P two term is greater than one, V one, greater than one, then P one is greater than P two. तो पी वन ग्रेटर देन यानी कि पी वन किसका मोमेंटम है, जो बॉडी का मास ज़्यादा है, तो body of greater mass will have greater momentum. Option first is correct. Next है, अर्थ को अगर सडनली कॉन्ट्रैक्ट करके उसकी रेडियस को हाफ कर दिया जाए तो डेज की लेंथ क्या होगी। तो यहाँ पे एंगुलर मोमेंटम को कंजर्व करना था। देखिए आई वन ओमेगा वन क्या था, आई टू ओमेगा टू के इक्वल हो जाएगा। और क्योंकि जो अर्थ है वो आपका सॉलिड स्फीयर है, तो moment of inertia solid sphere का क्या होता है, I is equal to two over five M R square होता है। ये moment of inertia solid sphere यहाँ लगा दीजिए तो इनिशियली आपका moment of inertia two over five M R square, omega one क्या हो जाएगा two pi over time period जो कि क्या है twenty four hours equal to I two क्या हो जाएगा, अब रेडियस हाफ हो गई है तो two over five M R square over four और टाइम पीरियड हमें निकालना है टू पाई ओवर टी। तो यहाँ से बाकी सारी टर्म्स जो है कैंसिल हो जाएंगी। यहाँ से देखिए टी की वैल्यू क्या आ जाएगी twenty four over four which is six hour. तो टाइम पीरियड कितना हो जाएगा six hours. Next question, next question इस तरीके से था, जो एंगुलर स्पीड दे रखी थी मोटर की, यहाँ से आ, ये दे रखा था राउंड पर मीटर दे रखा था, आरपीएम मीटर में दे रखा था, आपको एंगुलर एक्सेलरेशन बताना है। तो एंगुलर एक्सेलरेशन किसके इक्वल होता है, डी ओमेगा ओवर डी टी के इक्वल होता है। पहले इसको परसेंट सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए तो ये आ जाएगा three one two zero minus metre में सेकंड में करेंगे तो अपॉन सिक्सटी सेकेंड, और आपको पूछा था सोलह सेकेंड में डी टी कितना दे रखा है सोलह सेकेंड, और क्योंकि हाँ, ये फ्रिक्वेंसी एंगुलर स्पीड है, मैग्नीट्यूड फ्रिक्वेंसी के इक्वल होगा, डी ओमेगा में करेंगे तो ये मल्टीप्लाई टू पाई से हो जाएगा, तो ये वैल्यू आफ्टर कैलकुलेशन आ जाएगी फोर पाई, तो ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट था कि दो स्टेटमेंट दे रखी थी, इनमें से बताना था कि कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी रॉन्ग है। तो देखिए बायप्रिज्म में जो कोहेरेंट सोर्स बनते हैं उन्होंने कहा था रिफ्लेक्शन के फिनोमेना से बनते हैं और लेलॉइड मिरर में रिफ्लेक्शन से, तो ये दोनों ही स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि रिफ्लेक्शन या रिफ्लेक्शन जो होता है वो आपका उस न्यूटन रिंग्स में आप बोल सकते हैं, माइकलसन मोर्ले एक्सपेरिमेंट में आप बोल सकते हैं कि वहाँ पे जो सोर्सेज बनते हैं वो रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन से बनते हैं। इन दोनों के केस में डिवीज़न ऑफ जो है वेवफ्रंट से बनते हैं, डिवीज़न ऑफ एम्पलीट्यूड से बने तब रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन होता है।
बायप्रिज्म और पोलरॉइड मिरर में दोनों में ही डिवीज़न ऑफ वेव फ्रंट होता है, इसलिए दोनों स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई यहाँ पे। सिंपल हार्मोनिक मोशन में एंगुलर फ्रिक्वेंसी इस तरीके से दी हुई है, दोनों को सुपर इम्पोज कर दिया, नंबर ऑफ बीट्स पूछा तो फ्रिक्वेंसी निकाल लीजिए। यहाँ पे फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, omega one over two pi F one, omega one है four forty over two into twenty two over seven, ये करेंगे सेवेंटी आ गई, सेवेंटी हर्ट्स। एफ टू निकाल लीजिए, omega two over two pi, ये आ गया three ninety six over two into twenty two into seven, तो ये आ जाएगा सिक्सटी थ्री हर्ट्स। बीट्स कितनी आ जाएंगी, बीट्स आ जाएंगी F one minus F two which is seven. तो आंसर क्या आना था इसका, सेवन आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बायप्रिज्म से ही था। बायप्रिज्म में आपसे पूछा गया था कि कोहेरेंट सोर्सेज के बीच का सेपरेशन क्या है, डी। तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है two into X mu minus one into alpha, ठीक है। तो यहाँ पे टू इंटू एक्स जो होता है वो स्लिट और बायप्रिज्म के बीच का सेपरेशन होता है, जो कि पॉइंट वन उन्होंने दे रखा था, इंटू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी दे रखा है one point five minus one, alpha भी दे रखा है, angle two degree two degree को रेडियन में कर लीजिए ओवर वन एटी। इसको सोल्व जब करते हैं तो this will become five point three point five M M, तो three point five M M is the right answer. Next question को ड्रॉप कर लिया गया था क्योंकि कोई भी ऑप्शन इसका करेक्ट नहीं था। बाकी इस केस में हम ये जो निकालते हैं डिस्पर्सिव पावर ऑफ ग्रेटिंग, तो dispersive power of grating D theta over D lambda के इक्वल होती है। और ग्रेटिंग का जो ग्रेटिंग लॉ क्या है कि साइन थीटा जो होता है वो एन लैम्डा के इक्वल होता है, एन इंटू एन लैम्डा। यहाँ पे एन जो होती है वो number of lines per centimetre होती हैं। ये ऑर्डर हो गया, वेवलेंथ और ये एंगल हो गया। तो यहाँ पे इसका डेरिवेटिव करें तो cos of theta D theta जो आ जाएगा वो आपके पास आ जाएगा N N D lambda. D theta over D lambda किसके इक्वल आ गया, एन इंटू, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर के लिए बोल रहा है तो एन ओवर कोस थीटा के इक्वल आना था। एन सिक्स थाउजेंड दे रखा है, कोस थीटा कोस सिक्सटी की वैल्यू जो होती है हाफ होती है, तो वन ओवर टू करेंगे तो आंसर इज ट्वेल्व थाउजेंड आना चाहिए था। कोई भी ऑप्शन इसका करेक्ट नहीं था। बाकी क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस।